आज हम बनाने वाले हैं मक्की और मूली के पराठे और वो बनते हैं बहुत टेस्टी इसके लिए हमने लिया है एक कप्य मक्की का आटा एक बड़ी मूली को हमने ग्रेट कर लिया है इसका पानी हमने निचोड दिया है सूखा कर लिया है इसको एक हरी मिर्च को बारी काट लिया है हरा धनिया की पत्ती ली है अजवायन 140 स्पून ली है दो टेबल स्पून हरा धनिया पत्ती है और नमक स्वाद के अनुसार है तो सबसे पहले हम एक गुनगुना पानी लिया है और सबसे पहले हम इन सब को mix करेंगे अच्छे से इनको mix करेंगे क्योंकि मुली हलकी गीली है तो पानी जो है हमें उसी के according डालना है पहले हम इसको mix करके देखेंगे कि हमें कितने पानी की requirement है और इसको mix करने के बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे हाथ पर लेकर आप डालने हैं थोड़ा थोड़ा पानी और इसको soft dough हम लगाएंगे इसको अच्छे से चिकना करेंगे ऐसे हाथों से मसलते हुए हम इसको चिकना करेंगे भी देख रहे है न हम थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के और ऐसे हमें जैसे गेऊं की रोटी का आठा लगाते हैं वैसे नहीं लगाना यह इस तरह से मूक्की से हमें हतेली से हतेली से प्रेशर देते हुए इसको हमें मतना है चिकना करना है तो यह दुबारा से ठ्वड़ा सा पानी हम ने डाला है जहां पर सुखा आटा है और इसको ऐसे हाठ से म Olankha कर लेंगे और इस तरह से उसको हाथ से चिकना करेंगे जितना अच्छा आटा लगा होगा उतनी ही अच्छी रोटी बनेगे तो यह देखे आटा जो है वो लगना शुरू हो गया है देख सकते हैं आप अब आटा बिखर नहीं रहा है और यह चिकना होना शुरू हो गया है इसमें हमने गेहुन का आटा नहीं डाला है यानि डारेक्ट मक्की के आटे से हम बना रहे हैं यह देखे कुछ इस तरह से आटा त्यार हो जाता है ये देखिए हमने एक प्लास्टिक ली है जैसे आप नमक की थेली को ले सकते हैं उसको काटके हमने तेल लगा लिया है इसके दोनों तरफ चकले पर रख लें उसको और लोई बना कर जितनी बड़ी आपको रोटी बनानी है उसकी ऐसे लोई बना लें अच्छे से ये देखिए मैंने थोड़ा सो छोट लोई ली है और ये देखिए बहुत अच्छे से ये बन देई है स्मूथ हो गया है अब हम इसको हाथ से ऐसे दबाएंगे हलका सा गोल करेंगे और इसको उपर से से प्लास्टिक से कवर कर देंगे और बेलन की साहता से हम इसको बढ़ाएंगे बेलन से हम रोटी बनाएंगे आप हाथ से भी बढ़ा सकते हैं और इस तरहीं की आप बहुत आसानी तो इस recogn की बहुत आघ़िय है मुली ग्रेटेट दिख रही है और बहुत टेस्टी बनने वाले हैं ये और जब हम इसको निकालेंगे तो हाथ पे ऐसे रखके रोटी को ऐसे पलट लेंगे तो इससे क्या है रोटी टूटेगी भी नहीं और बहुत आसानी से निकल जाएगी अब हम इसको तवे पे डाल दें जब तक रोटी सिकती है मैं इसको हाथ से बढ़ातर बताती हूं ये देखे अंगूठे और उंगली की साहता से हम इसको ऐसे लोई को थोड़ा फ्लैट कर लेंगे और ऐसे हाथ से इसको बढ़ाएंगे तो जिनको हाथ से आती है वो हाथ से बना सकते हैं मैं एक आपको हाथ से बना कर दिखा रही हूं इस तरह से यानि रोटी पराठा आप जो भी बनाना चाहें कितने अच्छे से बन गई है हमने रोटी को पलट लिया है यह देखिए और दूसरा तवा मैंने रख दिया है इसके उपर मैं सूखा आठा डाल रही हूं थोड़ा सा उससे क्या है रोट को लोह के तवेपर डाल दिया है तो दोनो रोती हमारी जो है वह सिक रही है आप देख सकते हैं और यह मकी का परांथा रोटी परांथा यइनि आपने घी लगा दिया तो परांथा बन गया और आप ऐसे सेख रहे है तो रोटी इस तो निशान है वह आने शुरू हो गए त और दूसरी तरफ से पलटेंगे मुझे प्रेक्टिस है इसलिए मैं हाथ से रोटी पलट रही हूँ आप कोशिश कीजिए कि पलटा या चिम्टा लेके रखें जिससे आप रोटी पलट लें उससे आसानी रहेगी ये देखिए बहुत अच्छी रोटी सिख गई है इसका आटा जो है बहुत ज़्यादा इखटा नहीं लगाते हैं थोड़ा थोड़ा आटा लगाईए चार रोटी का एक बार लगाईए पांच रोटी का एक बार लगाईए और रोटियां बनाकर त्यार कर लिजे आप इनको कच्छा सिख्की भी रख सकते हैं अब हमने इसको थोड़ा सा पोटेटो मेशर से प्रेस किया है और ये देखिए क्रिस्पी रोटी बन करते आ रहा है क्रिस्पी परांठा बन करते आ रहा है बहुत अच्छा अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंदाती है तो प्लीज लाइक कीजिए शेर कीजिए अपने फैमिली फ्रेंड्स में ये देखिए हम ये रोटी भी पलट लेते हैं तब तक मैं ये चाकू की सहेता से पलट रही हूँ ये देखिए कितनी अच्छे से सिख गई है पानी के पराथा सिख कर तयार है हम इसको निकाल लेते हैं पलेट में देखिए कितना यमी ये लग रहा है तो आईए अब हम दोसरा भी इसको रोटी न से कर पराथा ही बना लेते हैं इसके उपर घी लगाते हैं और पलट देते हैं दोनों तरफ से ये जो है बहुत अच्छे से लिखिए तो उससे होसला फजाई होती है हमें और आगे काम करने की हिम्मत मिलती है प्रोटसाहन बढ़ता है आशा करती हूँ आप मेरी ये वीडियो जरूर पसंद करेंगे जरूर ट्राइ करेंगे तो ये देखिए ये भी हमारा पराथा जो है दोनों तरफ से सिख के तया आले हैं थैंक यू सो मच फो वाचिंग माई रसीपी देखिए हुआ